वेलकम पाक फ्रेंट्स तो विजन डव्लू बीसी एस तो अम अधर जे डव्लू बीसी एस मेंस 2021 के लोखो को रे जे मेंस मॉक टेस सीरीस टा चोल छे शेटा अरक के आज के आम रा आबार कंटीन्यू कोर छी से ट नवर 6 जे खहा ने आम रा पेपर 4 आफ्डलू ऐस मेंस एटा के आमरा कवर कोर भो लास्ट जे सेट चिलो सेट सेट नवर 5 शेखा ने आम रा पेपर 4 कोरे चला से नवर 6 है आम रा पेपर 4 कोरभो सेट नवर 7 है आम रा पेपर 5 है मूब आन कोरभो key so this paper this this set is of paper 4 let's start तारागे तुम अधर के बोले दी जे समस्तो क्लास तुम्रा Vision WBCS एर YouTube चैनल हे कोर्चो एई समस्तो क्लास हेर PDF तुम्रा Free of Cost ते आमा दे Vision WBCS एर Official अप पे पे जाबे तो Play Store हे गिए आमा दे अफिशियल अप टाके डाउनलोड कोरबे इंस्टाल कर और पर विखाने लोगिन कर बे लोगिन कर और पर जे समस्तो YouTube क्लासेज हुच्छे शे समस्तो YouTube क्लासेज हेर तुम्रा PDF नोट्स Free of Cost ते विखाने पे जाबे और जारा आमा दे चैनल नो तूना चो तारा आमा दे चैनल के सब्सक्राइब करो बल इकन टेके प्रेस को रहने हो for notification आद जुदि आमार वीडियो टा भालो लाग्चे आमा देर कोर्स तो मादेर भालो लागे ता होले डू like and share अगे? moving on, first question प्रोथोम question बोलचे the emission spectrum of hydrogen discovered first and the region of electromagnetic spectrum in which it belongs respectively are तो मागे जिगा सा कोरा होचे that emission spectrum जेटा प्रोथोम emission spectrum जेटा के discover कोरा होई चलो शेटा, कोंटा and hydrogen spectrum जेटा के discover कोरा होई चलो इस spectrum कोन electromagnetic spectrum में region ते बिलॉंग कोर चे तो हमादेर के emission spectrum के identify कोरते होबे as well as region of electromagnetic spectrum के हो identify कोरते होबे तो चार्टियो option आचे Lyman, option A Lyman, ultraviolet, option B होचे Lyman visible, option C होचे Balmer ultraviolet and last option होचे Balmer visible, तो की हाँबे right answer एक तो standard question आचे एटा because आम रा मेंजेर oriented class कोर ची तो questions गुलो shop ता ही आम रा किन तो standard ही कोर भो okay, so एटा की, what will be the answer comment box से जाना absolutely तुम्हाँ आने करा ही शोडी कुत्तोर दिया चो it's option D Balmer visible त्याको जे प्रोथोम emission spectrum of hydrogen discover होचे लो, शेटा के आम रा बोली बाल्मर spectrum and एटा visible region ने discover होए छे लो, it belongs to the visible region okay, तो आम ही तो मादर के बोली दिए बाल्मर सीरीज के दाखों 1885 ए जोहान बाल्मर discover कोरे छे लेन एई सीरीज टाके उना नाम ही एई सीरीज नाम टाके बाल्मर सीरीज बोला होए छे आन यह बाल्मर सीरीज टे ज्य इलेक्ट्रन ट्रांजिशन होए छे टाशॉप्षम होए हाईयर अनरजी स्टेट थीके लोवर अनरजी स्टेट होबे, that is NH3, 4, 5, 6 सोवान थीके अनल 2 ते जे आमादर अनर्लेक्ट्रन ट्रांजिशन टा होबे clear moving on second question in which of the following pairs the two physical quantities have different dimension ए खने तो मादर सामने चाट्टे option देवा आछी ए चाट्टे option एर मुद्दे कौन option ए ये दूटो pair देवा आछे ए दूटो pair ए फिजिकल quantity एर dimensions आलादा आछे आम अधर के एटा identify कुरते हो अबे धाट कौन option एर फिजिकल quantity एर dimension ता आलादा आछे की आवे राइड आंसर तरा तरी आमा के जानाओ in the comment box absolutely तोमरा अने कराई शोटी कुत्तोर दिया चो it's option c moment of inertia and moment of force ए moment of inertia and moment of force एर dimension कुलो आलादा हो है देखे नहीं हामरा दाको moment of inertia dimension होचे m1 l2 t0 okay while moment of force एर जे dimension होचे शेट होचे m1 l2 t-2 t-2 बामरा बोलते पार ही t square inverse okay तो आमा देर जे एकाने दूटो physical quantity दावा चेलो moment of inertia and moment of force एर दूटो physical quantity है dimension किन्तु आलादा होचे okay एटाई आमा देर क्या identify कुरार चेलो एक question है moving on next question a body is floating in a liquid at rest find the incorrect statement about the situation एक चाट्टे option तोमा देर क्या दावा होचे एक चाट्टा option है कौन statement भूल आचे regarding the situation when a body is floating in a liquid at rest option तोमा देर सामने आचे giving you 30 seconds for this question तोम्रा solve कुरे आमागे जाना आवे कियो अब है राइट अंसर दाखो कियो अब राइट अंसर दाखो जस्टेक्टू भाब्बे situation था के भाब्बे ताट बॉड़ी इस फ्लोटिंग इन लिक्विड एक रेस्ट रेस्टे स्वमा बॉड़ी फ्लोट कूर चे तो इचाट्टे option ने मुद्दे कौन स्टेटमेंट अब इनकरेक्ट आचे रिगार्डिंग अट सिचुएशन दाखो की होबे अंसर तो अपसलिटली इटार अंसर होबे अप्शिन दी वेट विल बी ग्रेटर दन बाइनसी दाखो अम्राज जानी जो तोखोनी कौनों बाडी फ्लोट कुरे तोखोन और वेट किंटू बाइनसी थी के ग्रेटर होए ना इट विल नॉट बी मोर देन दी बाइनसी बाइनसी बाइन फोर्स तो option D is absolutely incorrect statement regarding the situation okay moving on fourth question the value of the compressibility of an ideal fluid is zero unity infinity more than of real fluid कियो अबे राइड आंसर हमादेर के ideal fluid value of compressibility टाके जा बोलते हो अबे what is the value of compressibility of an ideal fluid तुम्हादेर क्या में एक question टार जोन्नो 20 seconds दीच्छी 20 seconds दे तुम्हा ये answer टा कोरवे and answer टा करो कोखोनो एटा भाब्बे ना भूल होबे right होच्चे की होच्चे एशोब ना भेबे तुम्हा आंसर टा करो answer कोखो एकटा भालो अब्भाश होबे and तुम्हा तुम्हादेर भूल कोखो ले किन्तु वह खांती के शीकते पारवे okay so understand की होबे right answer so it's option A 0 दागो sorry actor call लेशी चलो extremely sorry friends so answer टा होबे 0 दागो ideal fluid की जिनिश ideal fluid ऐमोन actor fluid होए जेटार compressibility आगदो मी 0 थागे that is it is incompressible and internal resistance हो 0 थागबे that is viscosity हो 0 थागबे compressibility हो 0 थागबे एमोन fluid के आमरा ideal fluid बुली okay but in real life actually थे कोनो ideal fluid exist कोरे ना there is no presence of ideal fluid naturally okay तो येटा केंदो मोने रागबे that ideal fluid air compressibility as well as internal resistance that is viscosity दूटो ही 0 थागबे okay moving on fifth question the potential energy of a molecule on the surface of a liquid compared to one inside the liquid is माने तो मागे question जिगाशा कोर छे दाट आक्टा molecule जेटा कोनो आक्टा surface लिक्विडेर surface है आछे शेई molecule पोटेंशियल एनर्जी के जुदी आमी आक्टा molecule जे लिक्विडेर भीतोर है आछे शेई molecule पोटेंशियल एनर्जी शाते जुदी compare कोरी एई दूटो molecule आक्टा जेटा surface है आछे और आक्टा जेटा लिक्विडेर भीतोर है आछे एई धूटो molecule एट पोटेंशियल एनर्जी के जुदी compare कोरवो ता होले कार potential energy टा what will be the result comparison टा की बेरोबे एटा आमाँ देरके बोलते होबे तो option होचे जेरो lesser equal greater की होबे answer टा question तुमाँ दे शाम नहीं आचे तरह तरही बोलो giving you 20 seconds for this question तुमाँ के question टा आचे the potential energy of a molecule on the surface of a liquid compared to one inside the liquid is answer टा की होबे just comment box जाना आवे 20 seconds तुम्रों अनेक राई शोटी कुत्तर कोरे छो it's option D greater सब सोमय मोने रागबे that actor liquid एर भीतोरे जे molecule टा थागबे तार potential energy सब समय potential energy of the molecule on the surface of the liquid थीगे कम थाके तार माने जे surface थागबे जे molecule ओर potential energy सब समय liquid एर भीतोरे जे molecule टाचे तार potential energy थीके बेशी थागबे each and every time एडा अटा universal truth तो एडा मोने रागबे ओके next next question हो चे oxidation state of oxygen in F2O F2O ते oxygen air oxidation state टा किया चे एडा तुमा के जिगा सको रहो चे giving you 15 seconds for this question answer करो किया अब आंसर oxidation state of oxygen in F2O तो F2O ते जे oxidation state अचे oxygen air it is option C plus 2 plus 2 oxidation state होच्चे oxygen air in F2O तार पौर static point जुदी आमी तोमा दर के बोली ताले point गूल होच्चे that ताको oxidation state जेटा के आम रो oxidation नंबर हो बोली एटा की एटा की एटे इस तोटल नंबर अफ इलेक्ट्रॉन्स देट अन आटम आइधर गेंस और लॉसस इन ओर्डर तु फॉर्म केमिकल बॉंड जोखों कोनो आटम अन्नो आटम इर साते chemical बॉंड तोईरी कोरे ओई बॉंड तोईरी कोरार खेत्रे आटम ता नीजेर इलेक्ट्रॉन्स टाके लूस कोर छे बागें कोर छे कोटोटा इलेक्ट्रॉन लूस कोर छे बागें कोर छे एटा क्या आमरा बोली oxidation नंबर बाग्शिडेशन स्टेट एक्टा गता आरोव इंपोर्टेंट मोने रागवे धाट जोखोनी तुमार कोनो रियाक्शन टाते oxidation रियाक्शन होचे जुदी oxidation रियाक्शन होए थाके इन डाट केस इलेक्ट्रॉन शॉप शोमय लूस कोर बे आटम आटम विल अल्वेज लूस इट्स इलेक्ट्रॉन जोखोन oxidation रियाक्शन होए और जोखोन reduction होए इन reduction एर खेत्रे इलेक्ट्रॉन गेन कोरा होए clear moving on 7th question the unit of radio activity is एक हाने चाट्टे option आचे तुम्हाँ देरके identify कुरते होबे radio activity एर unit की आछे option a co option b c i option c c r option d c q की होबे right answer radio activity unit SI unit एक हाने mention नहीं बट आक्टा option a unit mention आछे तो शेटार answer की होबे तुम्हाँ अने क्राइ शोटी कुट्त तो दिये फेले चो it's option b c i that is SI unit जे दी आमरा बोली radio activity एर ता होले SI unit हाए becquerel that is b q while unit जुदी बोलो बो तो actor unit radio activity एर actor unit q e थाके और q e टेक के आमरा की बोली c i okay so इटा मुने रागबे equation टो solve होलो that the unit of radio activity SI unit जुदी बोले ता होले तो आमरा बोलवो becquerel जुदी option नहीं क्याने becquerel थाक तो ता होले आमरा बेक्कुवेरल ही दीतां किन्तु जेई तु बेक्कुवेरल option है नहीं ता होले आमी शुक्ति के जे शोठी कुद्टर होबे as per the option शेटा देखे दीबो शेखाने option होचे option B radio activity के measure करार जोन्नो जे unit आमरा बेबोहर कोरी शेटा होचे क्योरी okay next question 8. formation of stars begin from the following two gases कौन दूटो gas ठीके star formation तो इरी होए बाँ star formation start होए बोलो option तो मदर सामने आचे giving you 10 seconds तारा तरी answer तो बोलो तो की होबे right answer तो मरा ओने कराई answer कोरे हो फेले चो very good absolutely it's option D hydrogen or helium एई दूटो gas आक्षा ते मिले एई दूटो gas दिये ही किन्तु star देर formation start होए चे आमरा star देख ची तारा गुलो देख ची तारा गुलो किन्तु formation होए चीलो because of the two gases that is hydrogen and helium clear moving on ninth question which of the following is a liquid form of aerosol aerosol air liquid form कोंटा चाट्टे option तुमाँ देर काचे आचे pume, dust, mist, smoke कोंटा होचे aerosol air liquid form तारा दारी answer तो जानाओ comment box से एक्ट्यू भाब लहीं कि तुम्रा कॉर्टे पर बेगें तु भाबो aerosol air liquid form absolutely it's option c mist mist is the liquid form of aerosol एबार aerosol जीनिश्टा की तो देखो aerosol एक्टा combination था के liquid और solid particular जेटा gaseous बा liquid environment एक्टा थाके इन्षोड जुदी तुम्हाद एरके बोली तो amon act combination of liquid or solid particles जेटा gaseous बा liquid environment एक्टा थाके शेटा के आम रहा बोली aerosols air on a glow आम रहा बोलते पारी that aerosol can be और application गोलो देख्टे जुदी जाओ तुम्हाद गूगल कोड़े तुम्हाद अनेक गोलो application पाबे तो one of the degrading application is that aerosol जुदी present था के आमा देर air एक्टा जिन्टा visibility के कौमा आएदा ठीका जे तो एक्टा टाइप of polluted on polluted only so moving on एडा एक तुम्हाद गूगल को रहनिते पारो जुदी तुम्हाद aerosol air applications गूलो बाग तुथा याप aerosols पावा जाए एटा जुदी देख्टे चाओ जुदी देख्टे चाओ जुदी गूगल it once okay but liquid form of aerosol होच्चे mist clear moving on 10th question the following organism is an endosymbiont enamina azotobacter nitrobacter clostridium इच आट्टे option ने मुद्धे कौन organism endosymbiont आछे that is symbiotic relation ने था के कौन organism ता तो अच्टो मी ठीक तुम्हाद ठीक बोले चो option D nitrobacter is an organism जेटा endosymbiont आछे that lives in a symbiotic relationship दाको endosymbiont की it is it referred to organisms living within the body or cells of the another organism in a mutualistic relationship तार मने होच्चे amon prani जे अन्नो कोनो organism इर body ते बास से ले ठाक छे mutual relationship इर माध्धो में among organisms के आम रा किन्तु endosymbiont बोली ही ओके तो आर जे ओर्गानिजम रा थाक है symbiotic relationship है यह relationship है माध्धो में जे ओर्गानिजम ठाक चे जार से ले बाचार बोडी ते आर जा जे बोडी एर उपर है ओर्गानिजम ठाक चे यह दूटो ओर्गानिजम मेरी किन्तु लाब होए तो एर जो नो हम रहा है अगे बोले mutualistic relationship and this whole relationship is known as symbiotic relationship okay clear 11th question in plants water supply is due to what is the phenomena what is the phenomena because of what water supply plant से देखा जाए plants से water supply हो है तार पीछोने phenomena बाद वाद इस दे में रीजन बहाइंड the water supply in plants option a is osmosis option b is imbibation option c is guttion and option d is adhesion force किया अबे right answer कि तुम्रों अनेगराई बोले फेल चो very good त्याको इभावे answer को लो कुरते था भूल होक right होक शेटा द्याखार दौर करनी just try to answer जोखन तुम्रा live देख्छो class टा ते answer कोरवे जाते की अबे जुदी भूलों करो ना शेटा के तुम्रा तुम्रा तोखोनी किन्तु माइंडे उटाटा क्लिक कोरे जाबे जोखन right 12th question which is correctly matched एकाने चाट्टे option दवा आछे तो मागे ड़ा बोल जिग आइडेटिफाइ कुरते आप्शन इन मुद्दे कोन पेर टा करेक्ट्ली मैच्ट अचे option a apiculture honey bee option b pc culture silk moth option c seri culture fish and option d aqua culture mosquito की ओभे राइटान सर तरह दर्याम के comment box से जाना हो कोन टा होच्चे करेक्ट्ली मैच्च विच पेर इस करेक्ट्ली मैच्च तरह दरी बोलो तो इट्स राइट option a apiculture apiculture एखाने आक्टमात्रो राइट आचे जिटा honey bee आचे honey bee farming टाके आम रा apiculture बोली okay honey bee agriculture के आम राइपी कल्चर सिमिलर्ली पिसी कल्चर बोला होए पिश के जुदी आम रा चाष कोर्ची फिश माच के चाष कोर्ची शेटा के आम रा पिसी कल्चर बोली सिमिलर्ली फिश चाष के आम रा अक्वा कल्चर हो बोली इबर पिसी कल्चर आर अक्वा कल्चर रे इडिफरेंस टाकी शेटा तो ब्रा गूगल को रही ते पारो और सिल्क मॉत एर अग्रिकल्चर टाके आम रा सेरी कल्चर बोल्ची okay सिल्क मॉत एस पर सेरी कल्चर पिसी कल्चर बेलोंग तो फिश अक्वा कल्चर अल्सों बेलों तो फिश okay moving on नेम धी आर ने मॉलेक्यूल्स विच इस उस्थ टो क्यारी जैनेटिक इन्फर मेशन गुलो कौपी करा है अधी जेनेटिक, इन copied जेनेटिक इंफोमेशन के कौन RNA molecule ट्रान्सपोटेशन ए बदाइ क्यरी कुरे, कौन RNA molecule क्यरी कुर छे GymnCu, जेने अफोमेशन copied from DNA option होचे TRNA, option B होचे mRNA, option C होचे IRrna option D होचे SNRNA, क्यों आभे राइड आंसर कोन RNA cohere genetic information copied from DNA कोन RNA molecule के आमरा यूस कोरी तो एट्स option B mRNA mRNA आमरा यूस कोरी for carrying the genetic information copied from DNA clear mRNA यर फुल फॉम टा की messenger RNA moving on 14 who described the structure of DNA double helix आग दो मी शोजा question एक सेकेंड वो टाहिन देवा उचितना option देकला हम answer कोड़ा DNA double helix structure के डिस्क्राइब कोरे चिलो तो इट्स option D Watson and Crick दागो एटाओचे DNA double helix structure इस structure टाके define कोरे चिलो प्रोथम बार Watson and Crick तो एकाने तुम्हा देखते पार चो nitrogenous base दिये तो इरी होचे इस double helical structure टा एकाने adenine, thymine, guanine, cytosine आचे base pairs बॉला होया इस आपके तो इस whole structure is known as DNA double helix structure and इस structure टाके describe कोरे चिलो first time Watson and Crick clear moving on 15 which of the following is not a component of nucleus एई चाट्टे option रो मुद्दे कौन option T nucleus air component knowing तो right answer is absolutely correct तुम्हा answer जाना है दिये चो it's option C, cytoplasm cytoplasm nucleus air component था के ना जोदी आमी देखी एकट plant cell के जोदी देखी तो देखो एजे white part जेटा आचे एटा के आम बावा cytoplasm बुली and this pink part is the nucleus एई नुक्लिय से नुक्लियर एंवलप के गाड कोर बे भी तोर एक्रोमोजोम थाग बे नुक्लियोलस थाग बे but cytoplasm is always outside the nucleus so cytoplasm is not a component of nucleus clear moving on 16 who is the most decorated olympian Usain Bolt, Michael Flapps, Larissa Latina and Karl Lewis एई चार्जन एथिलीटें मोद दे कोवन एथिलीट स्वप थीके most decorated olympian आछे क्यों अभे right answer एक्टू भब्बे ताहले answer टा पेज आवे तोंब्रा एई बाचोर SSC, CHSL लेओ एशे चाही question टा Absolutely right answer is Michael Flapps Michael Flapps जे swimmer आछे उनी हच्चे न most decorated olympian because सब्थी के बेशी gold medal जुदी कोनो olympian athlete जीते थाके ताहर नाम हच्चे Michael Flapps okay moving on Surah A. Millie the parliament of which country Surah A. Millie कोन देशेर parliament एर नाम हच्चे Option A. Jordan Option B. Iran Option C. Afghanistan and Option D. Israel की अबे राइड आंसर Absolutely it's option C. Afghanistan Afghanistan एर parliament एर नाम हच्चे Surah A. Millie clear? Moving on 18th question How many official languages are there in UNO? United Nations Organization ते को तो गुलो official languages आच्चे? क्यों आपे राइड आंसर? क्रमिंट बॉक से जाना हूँ Absolutely it's option D. 6 40 official languages आच्चे UNO ते कौन-कौन language Arabic Chinese English French Russian and Spanish एच्चे छोईटी language हुच्चे official language of UNO organization clear? Moving on 19th What is the currency of Myanmar? Myanmar एर currency टा की? Option A. क्यात Option B. Ringit Option C. पेसो Option D. बहत क्या आपे राइड answer? Myanmar एर currency Absolutely Option A. क्यात क्यात होच्चे currency of Myanmar clear? Myanmar Myanmar एर आमा देर देशे शात ही लागानू आचे 1937 Myanmar was separated from India Okay? And Myanmar बहुत माने किन्तू military rule चोल छे Moving on Last question of the day What is the National Aquatic Animal of India? National Aquatic Animal of India क्या आचे Which animal is the National Aquatic Animal of India? Right answer is Option A. River Dolphin River Dolphin आमा देर देशे National Aquatic Animal आचे River Dolphin के National Aquatic Animal बानानों हो चलो in the year 2009 after the proposal given by the Chief Minister of Bihar Nitish Kumar Nitish Kumar 2009 आचे Proposal दीए छे ले ओए पुरे National Aquatic Animal हिशा बे River Dolphin के IDENTIFाइब आ रिकौगनाइज कोरा हो ची लो Okay? So that's it friend for today आचके सेटे एक कुरी टा क्वेशन आम रा next सेटे आम्रा पेपर 5 ता कंटीडू को रुबो Till that time, thank you study hard, Jai Hind